नमस्कार। प्रिय दर्शकों, वृश्चिक राशि वाले जातकों पर जब से शनि की ढैया प्रारंभ हुई है, आप लगातार देखते आ रहे हैं, हर दिन कुछ ना कुछ नई समस्या आकर आपके सामने खड़ी हो जा रही है। आपके कर्म क्षेत्र में एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग रिजल्ट नहीं निकल कर आ पा रहे हैं। एक तारीख से लेकर तीस तारीख तक लगातार मेहनत करने के पश्चात भी जब तीस तारीख को आप ये एक्सपेक्टेशन रखते हो कि आज तो इस कार्य का रिजल्ट आएगा, वो अवस्था आपके पक्ष में आ ही नहीं पा रही है। जॉब में बॉस कलीग लेग पुलिंग करते हुए पाए जा रहे हैं, एप्रिसिएशंस की स्थिति का योग नहीं बनकर आ पा रहा है, कर्म क्षेत्र में मेहनत के अनुसार रिजल्ट नहीं निकल कर आ पा रहे हैं। लगातार आपको अनुभूति हो रही है कि भाग्य आपका साथ बिल्कुल भी नहीं दे रहा है। जितनी अर्निंग आप डिजर्व करते हैं वो स्थितियां पक्ष में नहीं आ रही है। जनता में जो यश मान और प्रतिष्ठा आपको प्राप्त होनी चाहिए वो नहीं बन पा रही है। कुटुंब परिवार के सहयोग की स्थिति यहां पर एक्टिवेट नहीं हो पा रही है। कर्ज लोन की स्थितियां हर दिन मानसिक तनाव की अवस्था को क्रिएट कर रही है। और ये शनि की ढैया 17 जनवरी 2023 से लगातार आप अनुभूति कर रहे हैं कि प्रयास कर रहे हैं आगे बढ़ने का और हर दिन कुछ कदम पीछे आकर खड़े हो जा रहे हैं। किंतु उसके पश्चात भी मैंने थंबनेल में भी लिखा है कि वृश्चिक राशि वाले जातकों पर शनि की ढैया होने के बावजूद भी आने वाले 12 महीनों में आपको मिलने जा रही है बहुत बड़ी सफलता। शनि की ढैया के सारे कष्टों को आने वाले 12 महीनों में आप भूल से जाएंगे, ये मैं आपको गारंटी दे सकता हूं। उसका कारण है कि आपकी कुंडली के अंदर शनि की ढैया के कारण रुकावटें तो देखने को मिल रही थी, किंतु अब आपकी कुंडली का बाहुबली ग्रह सर्वश्रेष्ठ स्वरूप के अंदर आपको रिजल्ट देने जा रहा है। इस महीने अर्थात मई महीने के अंतिम चरण के अंदर आते आते गुरु महाराज आपकी कुंडली में 5-6 डिग्री की अवस्था का योग प्राप्त कर लेंगे और वहां से जब आपके धन भाव का और पंचम भाव का स्वामी आपके लिए रिजल्ट क्रिएट करना चालू करेगा तो निश्चित मानिए इस शनि की ढैया का तनाव आपके जीवन से दूर होकर ही रहेगा। क्या-क्या बड़े बदलाव इन 12 महीनों में आपके जीवन में आने वाले हैं वो एक-एक कर कर समझिए और इनकी अनुभूति अगर आप ना करें तो मुझे कहिएगा। पिछले 13 महीनों से देवगुरु बृहस्पति आपके षष्ठम भाव में बने हुए थे, तो जब हाथ पकड़कर आगे बढ़ाने वाला कोई व्यक्ति हमारे जीवन में आकर खड़ा ही नहीं हो रहा है तो जो पैर पकड़कर खड़ा है वो तो आगे नहीं बढ़ने देगा। किंतु अब आपका हाथ पकड़ने वाला एक बाहुबली ग्रह, आपकी कुंडली का अति योग कारक ग्रह इस महीने के अंतिम चरण से आपके लिए कार्य करना प्रारंभ करेगा और ये शनि के धैया के कष्ट को आपके जीवन से दूर करता हुआ पाया जाएगा।
पहली स्थिति के अंदर दाम्पत्य जीवन में मधुर संबंधों की स्थिति का योग यहाँ से गुरु महाराज निर्मित करने जा रहे हैं। दूसरी अवस्था के अंदर आपके दैनिक रोजगार की जो स्थितियाँ बनी हुई है, इन्हें आपके पक्ष में लाकर खड़ा करने की बाध्यता देवगुरु बृहस्पति अपने हाथ में लेंगे। जिन वृश्चिक राशि के कन्या बालकों की विवाह की उम्र हो चुकी है, विवाह में विलंब देखने को मिल रहा है, इनके घर में शहनाई बजवाने का योग और जिम्मेदारी देवगुरु बृहस्पति अपने हाथ में ले रहे हैं। पार्टनरशिप में यदि आप कोई कार्य कर रहे हैं, पिछले समय में अनबन बन रही थी, पार्टनरशिप में लॉसेस देखने को मिल रहे थे, तो आप देखेंगे आपके कर्म क्षेत्र की स्थितियाँ अच्छे स्वरूप में कार्य करना प्रारंभ करेंगे। यहाँ से आपके लिए डिजायर्स, जो आपकी मनोकामनाएँ शनि की ढैया के अंदर चाहकर भी पूर्ण नहीं हो पाई, छोटी छोटी मनोकामनाओं को भी पूर्ण करने के लिए आपको कड़े संघर्ष करने की स्थिति का योग बनाना पड़ा, वो स्थिति आपके लिए बहुत अच्छे स्वरूप में कार्य करना प्रारंभ करेंगे। आपकी अर्निंग में देखिएगा, इन 12 महीनों की गतिविधि में अर्निंग में वृद्धि होने जा रही है। व्यापार कर रहे हैं, व्यापार में वृद्धि का योग क्रिएट होगा। नौकरी कर रहे हैं, प्रमोशन की स्थिति या किसी अन्यत्र जगह नई जॉब विद इंक्रीजमेंट आपके सामने अपॉर्चुनिटीज जरूर से बनकर आएँगी। जो बड़े भाई बहनों से मुटा मन मुटाव चल रहा था, जीवन में खटास का योग देखने को मिल रहा था, अब उन बड़े भाई बहनों का सहयोग आपको मिलना प्रारंभ होगा। जो मानसिक तनाव की स्थितियाँ बनी हुई थी, रातों की नींद उड़ी हुई थी, बेचैन हो रहे थे, क्या करूँ, कैसे करूँ, करूँ कि ना करूँ, इसको ऐसा ना कर कर ऐसा कर लेते तो बेटर होता, इस कंफ्यूजन से बाहर निकालकर एक बहुत सुंदर सा गोल आपके लिए गुरु महाराज क्रिएट करने जा रहे हैं। अनुभूति कीजिएगा, इस महीने के अंतिम चरण से आपके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस हर दिन डेवलप होता हुआ चला जाएगा और वो सेल्फ कॉन्फिडेंस आपके डिसीजन मेकिंग पावर को बहुत स्ट्रांग करने जा रहा है। जहाँ आपके निर्णय जो पिछले समय में लगातार गलत हो रहे थे, अब ये सही कदमों पर चलना प्रारंभ करेंगे और आपके डिसीजन की दक्षता के दम पर समाज में, परिवार में, कुटुंब में और कर्म क्षेत्र में मिलना प्रारंभ होगी आपको यश, मान और प्रतिष्ठा। इसी के साथ में पिछले समय में लगातार मेहनत करने के पश्चात भी रिजल्ट की स्थितियाँ आपके लिए निर्मित नहीं हो पा रही थी, किंतु अब आप देखेंगे मई के अंतिम चरण से 12 महीनों की गतिविधि में आपको मेहनत के रिजल्ट बनना प्रारंभ हो जाएँगे। जो व्यापारिक यात्राओं में आपको लगातार असफलता का सामना करना पड़ रहा था, उसमें सफलता का योग प्रारंभ होना प्रारंभ होगा।
छोटे भाई बहनों से संबंधित किसी प्रकार का तनाव, चिंता का योग बना हुआ था, वो समाप्त होता हुआ दिखाई देगा। और सबसे मुख्य गतिविधि जिसका लगातार आप परेशानियों के स्वरूप में सामना कर रहे थे, वो होता है धन का अभाव। कि आपके हाथ में प्लानिंग है, आप जानते हैं कि मैं पैसे से पैसा बना सकता हूं, किंतु पैसे से पैसा बनाऊंगा उसके लिए पैसा होना तो चाहिए, और वही पैसा अब आपके लिए देवगुरु बृहस्पति निर्मित करने जा रहे हैं। कार्य तो आपको ही करना पड़ेगा, ये तो एक साधारण सी गतिविधि है, किंतु फर्क क्या आएगा? तो फर्क आएगा कि पिछले समय में मेहनत के पश्चात जो धन की स्थिति का फ्लो हमारे जीवन में नहीं बन पा रहा था, वो अब आपके लिए बनना चालू होगा और धीरे-धीरे धन से संबंधित जो कार्य आपके रुके हुए थे वो आपके पक्ष में आएंगे। कुटुंब परिवार में जो लोग मुख मोड़कर खड़े हो गए थे वो पुनः से आपके इर्द गिर्द घूमना चालू हो जाएंगे। जो आपकी वाणी का दबदबा कोई समय में बना हुआ था, शनि की ढैया से पहले आपकी वाणी का जो दबदबा बना हुआ था वो पूरे लगभग लगभग इस ड्यूरेशन के अंदर खोसा गया था। अब आप देखिएगा पुनः से वाणी का वर्चस्व आपके जीवन में पुनः से प्रवेश करेगा और आप अपनी वाणी की दक्षता के दम पर अपने बिगड़े से बिगड़े कार्यों को अपने पक्ष में लाकर खड़ा कर लेंगे। पिछले समय में जो बड़े-बड़े लॉस आपको देखने को मिले, चाहे वो शेयर मार्केट में हो, चाहे कहीं आपने इन्वेस्ट किया हुआ यहां पर है, या फिर किसी अन्यत्र प्रकार से आपको लॉस हुए हैं, इनकी रिकवरी करने का समय आपके लिए प्रारंभ होता हुआ दिखाई देगा। जो आप शायद उम्मीद छोड़ चुके थे कि अब ये रिकवरी कभी जीवन में हो सकती है, तो विश्वास मानिए इन 12 महीनों में इसकी पुनः से रिकवरी होना प्रारंभ होगी। अपनी बुद्धिमत्ता और चातुर्यमता के दम पर अपनी लर्निंग प्रोसेस को कि मैंने पिछले समय में क्या गलतियां की थी, किस कारण से मुझे ये बड़े लॉस हुए हैं और अब इसकी रिकवरी मैं कैसे कर सकता हूं, ये जागृति आपके जीवन में देवगुरु बृहस्पति निर्मित करने जा रहे हैं। संतान से संबंधित कोई चिंताजनक स्थिति बनी हुई है, ये समाप्त होती हुई आप देख पाओगे। विद्यार्थियों को जो कंपटीशन में लगातार असफल हो रहे थे, इनको सफलता का योग आपके लिए प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा। अब ये सब गतिविधियां शनि की ढैया के कष्ट को दूर करने की दक्षता आपकी कुंडली के ब्रह्म कारक ग्रह देवगुरु बृहस्पति के हाथ में तो बनती है, किंतु प्रश्न ये बनता है कि क्या सभी वृश्चिक राशि वाले जातकों को देवगुरु बृहस्पति समान फल देते हुए पाए जाएंगे? तो शास्त्र कहता है नहीं। और मैं आपको हर बार यह बात इसलिए बताता हूं कि आप ज्योतिष की गणना को सत्य स्वरूप में जान पाएं।
हवाई फायर करने वाले बहुत से लाखों करोड़ों वीडियो रोज यूट्यूब फेसबुक पर बनते हैं, जहां अब ये हो जाएगा, अब वो हो जाएगा, किंतु सत्यता से आप भली भांति अवगत हैं कि ऐसा देखने को मिल नहीं रहा है। किन लोगों को मिलेगा तो जिन लोगों की कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति एक अच्छे भाव में बनी हुई होगी, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति का अच्छे भाव में होने के पश्चात ही आपके लिए रिजल्ट निर्मित होता हुआ पाया जाता है। जो ग्रह खुद आपकी कुंडली में पीड़ित है, जो ग्रह खुद आपकी कुंडली में बाध्य हो गया है आपको अशुभ फल देने के लिए, वो कभी शुभ फल नहीं दे सकता। तो आनंदमयी स्थिति में अपनी कुंडली को खोलिए और देखिए कि आप वृश्चिक राशि या वृश्चिक लग्न के जातक हैं और यहां से देवगुरु बृहस्पति आपकी कुंडली में छठवें घर में लग्न से काउंट कीजिएगा। ये लग्न होता है एक दो तीन चार पांच छह, छठवां घर ये हुआ, सात आठ, आठवां घर ये हुआ, नौ दस ग्यारह बारह, बारहवां घर ये स्थान हुआ। लग्न से छठवें घर में, लग्न से आठवें घर में, लग्न से बारहवें घर में, या जहां नंबर दस लिखा हुआ है, इस स्थान पर यदि देवगुरु बृहस्पति आपकी कुंडली में विराजित हैं तो ये सारी बातें जो मैंने आपको कही है ये कहीं ना कहीं सत्य नहीं हो पाएगी। उसका कारण है कि देवगुरु बृहस्पति आपकी कुंडली में ही बाध्य हो गए हैं अशुभ फल देने के लिए इन स्थानों पर बैठकर। किंतु वहीं दूसरी तरफ यदि देवगुरु बृहस्पति एक अच्छे भाव में बने हुए हैं, डिग्री वाइज बलवान होकर बैठे हैं, तो मैं दावा करता हूं, लिखकर रख लीजिए, ये शनि की साढ़े ढैया का कष्टकारी जो अवस्था आपके लिए बनी हुई है, इससे बाहर निकलकर बहुत बड़ी सफलता इन बारह महीनों में आपको प्राप्त ना हो जाए तो मुझे कहिएगा। क्या करना चाहिए ताकि देवगुरु बृहस्पति का आशीर्वाद हमें प्राप्त हो? ओम गुरुवे नमः, इस मंत्र का नित्य एक सौ आठ बार जाप करना आपके लिए बहुत अच्छा है। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अगर करना संभव ना रहे तो इसे सुनिए जरूर से, सुनने मात्र से इसके बहुत अच्छे योग देखने को मिलेंगे। और देवगुरु बृहस्पति एक अच्छे भाव में बने हुए हैं, निसंकोच होकर आप एक पुखराज धारण कीजिए, देवगुरु बृहस्पति को बल प्रदान कीजिए, आपके जीवन में बहुत बड़े आनंद की गतिविधियां एक्टिवेट होती हुई दिखाई देगी। किंतु यदि देवगुरु बृहस्पति नीच के होकर बैठे हैं, छह आठ बारह में बैठे हैं, तो कोई लाख कहे पुखराज मत पहन लीजिएगा, अन्यथा समस्याओं का पहाड़ अपने आप आप निमंत्रण देकर बुलाएंगे कि आइए और मुझे परेशान कीजिए। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।